Kangana ranaut ने ankita lokhande और सुशांत सिंह राजपूत के रिश्ते के बारे में एक बहुत बड़ा खुलासा किया है। आपको बता दें कि kangana ranaut बाहर रहते हुए ankita lokhande को सपोर्ट कर रही है, साथ ही मीडिया को बुरी तरह kangana ने लैश आउट किया है, क्योंकि जब से ankita lokhande की सास ने अंकिता से कहा है कि तुमने विकी को लात क्यों मारी है, उसके बाद से लोग कह रहे हैं कि अंकिता की सास काफी टॉक्सिक है। ऐसे में kangana ranaut ने ना सिर्फ मीडिया वालों को लैश आउट किया है, बल्कि ये भी कहा है कि तुम्हें नहीं पता मिडिल क्लास फैमिली में, परिवारों में, ट्रेडिशनल फैमिलीज में मॉम्स कैसी होती है, ऐसे बातें कर रहे हो जैसे तुम सब खुद फॉरेन में बैठे हो। अब इसी बीच kangana ranaut ने एक पोस्ट की है जिसमें उन्होंने खुलासा किया है कि किस तरह से विकी ने अंकिता को उस टाइम में संभाला जब अंकिता पूरी तरीके से खत्म हो गई थी, अकेली हो गई थी। kangana ने एक पोस्ट की जिसमें उन्होंने बताया कि सुशांत ने अंकिता को छोड़ा था, उसके बाद एक टाइम ऐसा आया था जब अंकिता के घर में आग लग गई थी, अंकिता पूरी तरह टूट गई थी और अकेली थी। तब विकी ने अपनी ट्रेडिशनल फैमिली के खिलाफ जाकर अंकिता को सपोर्ट किया, अंकिता की मदद की, जबकि अंकिता और सुशांत के अफेयर, उनके ब्रेकअप के बारे में सब लोग जानते थे, इवन विकी की फैमिली भी जानती थी। उसके बावजूद विकी ने तब अंकिता की मदद की थी। विकी की फैमिली को पता था कि अंकिता सुशांत के प्यार में कितनी पागल है और मीडिया में भी सुशांत की कितनी तारीफ करती रहती है। उसके बावजूद जब विकी अंकिता को तारीफ कर रहा था, चाहे उनके घर वाले तब नाराज हुए हो या कुछ भी हुआ हो, तब भी विकी ने अंकिता को ही सपोर्ट किया। जहां तक बात है अंकिता की सास की, तो वो एक ट्रेडिशनल फैमिली से आती है। उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी अपने पति और अपने बच्चों को दी है। वो कहीं भी इंटरव्यू में भी आई है और bigg boss में भी आई है तो साड़ी पहनकर, सिंदूर लगाकर और ज्वेलरी पहनकर आई है। वो एक ट्रेडिशनल महिला है, फिल्मी दुनिया का उन्हें अंदाजा भी नहीं है। ऐसे में मीडिया हाउसेस को अंकिता के इन लॉज के बारे में बात नहीं करनी चाहिए, उन्हें bigg boss की इन कंट्रोवर्शियल fight से आउट ही रखना चाहिए। आपको बता दें कि kangana ranaut और ankita lokhande में गहरी दोस्ती है। दोनों ने सुशांत सिंह राजपूत के टाइम पर सुशांत के केसेस को लेकर काफी खुलासे किए थे। इसके अलावा दोनों ने साथ में मणिकर्णिका फिल्म में भी काम किया था और बताया जाता है कि वहीं से इन दोनों की दोस्ती गहरी हुई।